Hello friends, welcome to Study Mode 247। आज हम लोग air force Y group 2021 से रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने वाले हैं। ये प्रीवियस ईयर है जो कि 6/5/2018 का एग्जाम है और सभी के सभी क्वेश्चन हैं जो कि मेमोरी बेस्ड हैं। और फ्रेंड्स, आप लोग को एक बात और बताते चलूँ, हम लोग 1 से 14 तक सभी सब्जेक्ट का प्रैक्टिस सेट कवर कर चुका है। साथ ही साथ 1 से 6 तक जीके का मोस्ट Important questions और 2014, 15, 16 और 17 का हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर चुके हैं। और ये प्रीवियस ईयर है जो कि आज हम लोग 18 का कवर करेंगे। अगर आप लोग इन सभी का वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो देख लीजिएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी का लिंक डाल दिया जाएगा। साथ ही साथ आप लोग चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप लोग को ऐसे ही न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए हम लोग आज air force Y group का प्रीवियस ईयर का सेशन स्टार्ट करते हैं। सेशन स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा read the following passage carefully and answer the question given below it. कह रहा पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़िए और उनका सही सही जवाब दीजिए। तो देखिए पैसेज को पढ़कर एक एक लाइन बताना मुश्किल है और बताने से थोड़ा वीडियो है जो कि लंबा हो जाएगा और पेचीदा हो जाएगा, तो इनसे देखने में आप लोग को मज़ा नहीं आएंगे। तो इसीलिए हम लोग सिर्फ क्वेश्चन आंसर करेंगे। बाकी जितने भी रागा एंड इंग्लिश के जितने भी बाकी बचे क्वेश्चन हैं उन सभी का सोल्यूशन पूर्ण रूप से दिया जाएगा। तो वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा the recent search shows that, तो इसका सही जवाब हो जाएंगे ऑप्शन नंबर 4, learning a second language boost brain power when it is done at around 10 years. ठीक है फ्रेंड्स, एक बात और बता दूं, इसका पीडीएफ है जो कि लिंक, लिंक इस पीडीएफ का लिंक है जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करके इस प्रैक्टिस सेशन को आप लोग लगाइएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा when one is immersed in a language, इसका सही जवाब हो जाएंगे he starts using it in day to day language. Option number 2 बिल्कुल सही जवाब है। अगर आप लोग पैसेज को एक एक लाइन पढ़कर बतान, बताने के लिए कह रहे हैं तो ज़रूर कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर दीजिएगा, तो फिर हम लोग पैसेज को पढ़कर एक एक लाइन बता देंगे। ठीक है, और अगर ऐसा ही ठीक है तो फिर भी कमेंट जरूर करके बताइएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा the brain's white matter as used in the passage corresponds to, तो इसका सही जवाब हो जाएंगे ऑप्शन नंबर 3, thinking part of the brain. Option number 3 बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा what do you mean by the word semantic as used, तो इसका सही जवाब हो जाएंगे ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल सही जवाब है, connected with the meaning of words and sentences. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
कह रहा the phrase these higher levels of structural integrity is related to, तो इसका सही जवाब हो जाएगा the structure of brain. Option number तीन बिल्कुल सही जवाब है, द स्ट्रक्चर ऑफ ब्रेन। तो ये थे जो कि पैसे से रिलेटेड पांच क्वेश्चन थे। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा spot the misspelled word, जो गलत लिखा हुआ है उसे चूज करिए। तो देखिए परपेटुइनिंग का मीनिंग है ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है। राइटियस का मीनिंग भी ये भी सही लिखा हुआ है। रिस्ट्रेंट का मीनिंग है ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है। सेक्रीफाइसिंग का मीनिंग है ये गलत लिखा हुआ है। तो हम लोग को गलत चूज करना था, यानी ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही जवाब है। अब देखिए सेक्रीफाइसिंग का सही सही मीनिंग क्या होता है, तो देखिए ए से C R I F I C I N G होता है। देखिए यहाँ एफ वाई है, यहाँ एफ वाई की जगह एफ आई होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आप लोग लिख लीजिएगा। सेक्रीफाइसिंग का मतलब होता है त्याग या फिर बलिदान। क्या होते हैं? त्याग या बलिदान होते हैं। तो आप लोग हिंदी भी नोट्स करते जाइएगा या फिर आप लोग जरूर याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा synonym of the word generous, generous का समानार्थी शब्द बताइए। अब देखिए जेनरस का हिंदी क्या होता है, तो जेनरस का हिंदी होता है उदार या दानी, उदार या दानी, ठीक है, या इसे हम लोग दानशील भी कह सकते हैं, दानशील, ठीक है। अब देखिए इसका साइनोनिम्स पूछ रहा है जेनरस का, तो देखिए मैलीवोलेंट है। मैलीवोलेंट का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है द्रोही, इसका मतलब क्या होता है द्रोही, ठीक है। उसके बाद देखिए अस्टिंगी, अस्टिंगी का मतलब क्या होता है कंजूस, कंजूस। अगर देखिए जेनरस का अपोजिट सब पूछेगा तो आप लोग अस्टिंगी जरूर यहाँ पे टिक आउट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए डाइवर्जेंट है, डाइवर्जेंट का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है हट जाना। डाइवर्जेंट का मतलब क्या होता है हट जाना, ठीक है। उसके बाद क्या है लाइबरल बचा, तो लाइबरल का मतलब क्या होता है उदार या दानी या फिर दानशील, यानी जेनरस का साइनोनिम्स क्या हो जाएंगे लाइबरल हो जाएंगे, और ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। अगर देखिए आप लोग साइनोनिम्स जानते हैं एग्जैक्ट तो उसका टिक आउट कर दीजिए, लेकिन अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो सबसे पहले प्रयास करिएगा कि ऑप्शन छाटें, ठीक है। और उससे क्या होता है कि जो बाकी बचते हैं लास्ट में एक या दो ऑप्शन, उनसे हम लोग को टिक आउट करने में सहूलियत होते हैं, ठीक है। तो ये बात ज़रूर आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा synonym of the word of mitigate, mitigate का साइनोनिम्स बताइए। अब देखिए मिटिगेट का हिंदी क्या होता है, तो मिटिगेट का हिंदी होता है कम करना या फिर घटाना, कम करना या फिर घटाना, ठीक है।
अब देखिए लिसन, लिसन का मतलब ही क्या होता है? इसका भी मतलब होता है कम करना या फिर घटाना। तो ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही जवाब है। मिटिगेट का सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? लिसन हो जाएंगे। अब देखिए इसका भी हिंदी आप लोग को बता देते हैं। ऑगमेंट, ऑगमेंट मतलब क्या होता है? तो ऑगमेंट मतलब होता है बढ़ाना। अगर मिटिगेट का अपोजिट वर्ड पूछेगा तो हम लोग ऑगमेंट यहाँ पे टिक आउट कर सकते हैं, तो ये आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। चलिए इनहेंस का मतलब क्या हो जाएगा? इनहेंस का मतलब ही होता है बढ़ाना, इनहेंस का मतलब ही बढ़ाना होता है, तो मिटिगेट का अपोजिट इनहेंस भी होगा। फिर उसके बाद देखिए एग्रीवेट है, एग्रीवेट का मतलब क्या होता है? तो एग्रीवेट का मतलब होता है बढ़ना या फिर बढ़ जाना आगे, ठीक है। तो ये एग्रीवेट का मतलब हो गया, ठीक है। तो मिटिगेट का हम लोग को साइनोनिम्स पूछ रहा है, तो इसका क्या हो गया? साइनोनिम लिसन होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Sir antonyms of the word of mutinous, mutinous का उल्टा शब्द बताइए। तो देखिए म्यूटिनियस का हिंदी क्या होता है? म्यूटिनियस का हिंदी होता है विद्रोही या फिर हम लोग इसे बागी भी बोल सकते हैं, विद्रोही या फिर इसे हम लोग बागी भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इंसर्गेंट, इंसर्गेंट का मतलब क्या होता है? विद्रोही। अगर म्यूटिनियस का साइनोनिम्स पूछेगा तो इसे हम लोग इंसर्गेंट लिख सकते हैं। इंसर्गेंट का मतलब क्या होता है? विद्रोही, ये आप लोग लिख लीजिएगा। चलिए उसके बाद देखिए अनरूली है, अनरूली का मतलब क्या हो जाएगा? अनियंत्रित। अनरूली का मतलब क्या हो जाएंगे? अनियंत्रित, ठीक है। उसके बाद देखिए उसके बाद क्या है? रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल का मतलब क्या होता है? पारस्परिक। रेसिप्रोकल का मतलब क्या होता है? पारस्परिक। आप लोग हिंदी लिखते जाइएगा। उसके बाद है फेथफुल। फेथफुल का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है विश्वासी या फिर विश्वास पात्र। तो हम लोग को म्यूटिनियस का क्या पूछ रहा था? एंटोनिम, उल्टा सब पूछ रहा था। तो विद्रोही या बागी का क्या होगा? विश्वास पात्र या फिर विश्वासी, यानी ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है। देखिए ऑप्शन छांटने से हम लोग को लास्ट में जो एक या दो ऑप्शन बचते हैं उनको टिक आउट करने में सहूलियत होती है, ठीक है, अगर हम लोग एंटो या सिनोनिम्स नहीं जानते हैं तो। तो ये आप लोग टिक जरूर अपनाइएगा, जरूर ही आप लोग को फ़ायदा मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहना है change the narration of the following, narration में बदलिए। He said what are you doing. देखिए यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है, उसने कहा तुम क्या कर रहे हो। अब देखिए he said है तो जब भी हम लोग जब भी नरेशन में कोई क्वेश्चन पूछे व्हाट हो, विच हो, हाउ हो, तो यहाँ क्या लगाते हैं? आस्क्ड लगाते हैं। तो देखिए टोल्ड टोल्ड तो ये तो होंगे नहीं, यानी option number one option number दो ये पहले ही हट चुके हैं। तो देखिए क्या हो जाएंगे? आस्क्ड ये हो सकते हैं क्योंकि यहाँ व्हाट लगा हुआ है, व्हाट मतलब क्वेश्चन पूछ रहा है, तो क्या हो जाएंगे? ही आस्क्ड what. अब देखिए सेकंड पर्सन है जो कि ऑब्जेक्ट के अनुसार, ऑब्जेक्ट कुछ नहीं तो क्या लगाएंगे? आई। अब देखिए he said what I was going, ठीक है, I was going, या फिर यहाँ देखिए यहाँ पे मिस प्रिंट है, I was doing होगा, यहाँ पे डूइंग होना चाहिए, यानी ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल इसका सही जवाब है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
कह रहा spot the error which may be in one part of the sentence, जो गलत लिखा हुआ है उसे चूज करिए और वहाँ पे क्या होगा वो सही सही पुट करिए, ठीक है। कह रहा having been arrested the thief took to prison no error. तो देखिए यहाँ पे क्या गलत होंगे, देखिए टूक टू प्रिजन है, क्या है, टूक टू प्रिजन है। यहाँ पे देखिए टूक टू प्रिजन की जगह क्या हो जाएंगे, यहाँ पे हो जाएंगे बाज टेकन प्रिजन। क्या हो जाएंगे, बाज टेकन प्रिजन। मैंने ऑप्शन नंबर तीन है जो कि बिल्कुल गलत लिखा हुआ है। यहाँ पे क्या हो जाएंगे, बाज टेकन प्रिजन। अब बाज टेकन प्रिजन क्यों होंगे, क्योंकि भाग का दूसरा भाग है, क्योंकि ये सेंटेंस का दूसरा भाग है जो कि ये पैसिव स्ट्रक्चर होना चाहिए। देखिए यहाँ पैसिव स्ट्रक्चर होना चाहिए, इसलिए यहाँ पे भी थ्री लगेगा और भी थ्री के साथ क्या लगेंगे, बाज टेकन प्रिजन लगेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है change the voice of the following, what are you writing, आप क्या क्या आप लिख रहे हो। तो इसका देखिए इसका पैसिव वॉइस बनाना है, ठीक है। अब देखिए क्या हो जाएंगे, सबसे पहले व्हाट, तो व्हाट लिख देंगे व्हाट, उसके बाद क्या हो जाएंगे, what is हो जाएंगे, उसके बाद क्या हो जाएंगे, what is. अब देखिए राइटिंग है भी फोर, तो भी फोर को हम लोग पैसिव वॉइस बनाते हैं तो उसके पहले क्या लगते हैं, बीइंग, तो क्या हो जाएंगे, what is being. अब देखिए राइटिंग है जो कि भी थ्री भी फोर है, तो इसे हम लोग भी थ्री में चेंज करेंगे तो what is being written by you हो जाएंगे, यानी ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है, what is being written by you, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा cut a sorry figure means, cut a sorry figure का मतलब क्या होता है, तो देखिए कट अ सॉरी फिगर मतलब को अपने आप को बहुत नीचा दिखाना या फिर गरीब दिखाना, तो क्या हो जाएंगे, to a give a poor show, मतलब अपने आप को नीचा या गरीब दिखाना, यानी ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा एडजेक्टिव ऑफ क्रीज, क्रीज का एडजेक्टिव बताइए, तो क्रीज का एडजेक्टिव हो जाएगा क्रीज्ड, ऑप्शन नंबर इसका दो सही हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही जवाब है क्रीज्ड, ठीक है। अब देखिए इसका हिंदी क्या होता है, क्रीज का हिंदी होता है रचनात्मक, क्रीज का हिंदी होता है रचनात्मक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा the Himalayas are to खाली स्थान नॉर्थ ऑफ इंडिया। तो देखिए द हिमालयाज हो या फिर द रामायणा हो, ये सब के साथ हम लोग, ये सब के साथ हम लोग क्या आर्टिकल लगाते हैं, द लगाते हैं, तो क्या हो जाएंगे, the Himalayas are to the north of India, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है Rekha is known for her खाली स्थान टैलेंट, तो रेखा जो कि अपने किस टैलेंट के नाम से मतलब प्रसिद्ध है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही जवाब हो जाएंगे, हिस्ट्रियोनिक, हिस्ट्रियोनिक, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, अभिनय संबंधी, हिस्ट्रियोनिक का मतलब होता है अभिनय अभिनय संबंधी, ठीक है। तो रेखा है जो कि नोन एज हिस्ट्रियोनिक फॉर हर टैलेंट्स, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा doctors are suppose to be considerate and खाली स्थान। तो देखिए doctors are supposed to be considerate and खाली स्थान क्या होंगे? तो यहाँ देखिए सपोज माना जाता है उसे किस डॉक्टर को हम लोग और हम लोग दयालु भी कह सकते हैं। तो दयालु के लिए क्या है यहाँ पे सेंटेंस आएंगे, ह्यूमेन। ह्यूमेन मतलब होते हैं यहाँ पे दयालु होंगे, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है। Doctors are suppose to be considered and यहाँ पे क्या फील हो जाएंगे, ह्यूमेन हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा रामन वाज खाली स्थान with natural talent for music. तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएंगे इंडोब्ड। इंडोब्ड का मतलब यहाँ पे हो जाएंगे प्राकृतिक देन है, ठीक है। तो रमन को है जो कि म्यूजिक का एक प्राकृतिक देन है, नेचुरल टैलेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा the students were asked to खाली स्थान the words given into two columns. अब देखिए दो दो कॉलम दिया हुआ, इधर से इधर दिया हुआ है, तो जब भी टीचर क्या कहेंगे, टीचर उन बच्चों को क्या करने के लिए, दो कॉलम है तो उनको क्या करने के लिए बोलेंगे, मिलान करने के लिए बोलेंगे, फिल करने के लिए नहीं बोलेंगे। तो यहाँ क्या हो जाएंगे, मैच, यानी ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है। स्टूडेंट ने क्या टीचर से पूछा कि दो कॉलम को हम लोग क्या करें, तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे, मिलान, मैच करिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करा choose one word for the given experiment expression. क्या कह रहा है, गवर्नमेंट बाय द रिच, जो गवर्नमेंट है जो कि बाय द रिच वह अमीर है, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, प्लूटोक्रेसी। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही जवाब है, प्लूटोक्रेसी। प्लूटोक्रेसी का मतलब होता है धनिक तंत्र। क्या होते हैं, धनिक तंत्र होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये थे इंग्लिश के बीस क्वेश्चन जो हम लोग सॉल्व कर लिए। अब हम लोग रीजनिंग एंड जनरल एबिलिटी का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन कह रहा भारतीय नौसेना की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो देखिए हम लोग एयरफोर्स का ही तैयारी कर रहे हैं और उसका क्वेश्चन बना रहे हैं, तो ये भारतीय नौसेना से संबंधित एक क्वेश्चन आ गया। तो इसका स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। अब देखिए उन्नीस सौ बीस ईस्वी में, उन्नीस सौ बीस ईस्वी में क्या होते हैं, तो असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई थी। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इनसे रिलेटेड जो आप लोग को बताते हैं ताकि और क्वेश्चन आप लोग को कवर हो जाए। तो उन्नीस सौ बीस ईस्वी में असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में हम लोग को भारत देश क्या हुआ था, स्वतंत्र हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्ष 2017 का ऑस्ट्रेलिया ओपन टेनिस टूर्नामेंट का पुरुष एकल किसने जीता था? तो ये रोजर फेडरर जीते थे। ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है। रोजर फेडरर ने 2017 का ऑस्ट्रेलिया ओपन टेनिस टूर्नामेंट जीते थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा इजराइल के प्रधानमंत्री कौन है? तो देखिए एक यहाँ है जो कि ऑप्शन बिल्कुल सब गलत लिखा हुआ है। तो अभी वर्तमान में आप लोग जान लीजिए, वर्तमान 2021 में इजराइल के प्रधानमंत्री ये बेंजामिन नेतन्याहू हैं। बेंजामिन नेतन्याहू हैं, नेतन्याहू हैं, बेंजामिन नेतन्याहू हैं, जो कि ये इजराइल के प्रधानमंत्री हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह श्रृंखला का अगला चित्र उत्तर आकृति से चुने, ठीक है। अब देखिए ये एरो है जो कि ये यहाँ पे आ गया, फिगर में आप लोग ध्यान दीजिएगा, और ये यहाँ पे था कोना में जो ये यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो हम लोग इस तरह से ठीक इस प्रकार से एक एक करके बढ़ाएंगे, एक उसके बाद आधा, तो ये फिगर है जो कि ये इस तरह से आ जाएंगे। आकृति नीचे दिया हुआ है, फिगर है जो कि इस तरह से आ जाएंगे। अब देखिए ये एरो है जो कि ये कहाँ पे आ जाएंगे, तो ये कोना पे आ जाएंगे, ठीक है। और ये ये वाले हैं जो कि ये अंदर की ओर फिगर है, ये आ जाएंगे यहाँ पे, यानी ऑप्शन नंबर दो है जो बिल्कुल इसका सही जवाब है, ठीक है। आप लोग एक, उसके बाद एक बटे दो, उसके बाद एक बढ़ाइएगा तो फिगर इस तरह के आएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह लुप्त पद को ज्ञात करिए। अब देखिए यहाँ पे बीस आया, बीच वाला को हम लोग लाना है, तो देखिए पाँच दूना दस और नीचे भी दस है, तो दस और दस को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएंगे, ये बीस हो जाएंगे। ठीक उसी प्रकार से देखिए इसमें भी क्या गया, सात पचे पैंतीस और नीचे कितना है छः, नीचे कितना है छः, तो पैंतीस और छः ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा इकतालीस, यानी बीच वाला आ रहा है। तो ठीक उसी प्रकार से इसमें भी करेंगे छतली कितना हो जाएंगे अट्ठारह और नीचे का छः जोड़ेंगे तो कितना हो जाएंगे अठारह छः चौबीस, यानी ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल इसका सही जवाब है चौबीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कारण नौ सौ बीस में जोड़ी गई सबसे छोटी संख्या कौन होगी जिसमें वह पूर्ण वर्ग बन जाए। अब देखिए 920 है जो कि 30 के स्क्वायर के आसपास है, तो 30 का स्क्वायर कितना होता है, तो 30 का स्क्वायर ये 900 होता है, ठीक है। और उसके बाद देखिए 31 का स्क्वायर कितना होता है, तो 31 का स्क्वायर होता है जो कि ये 961 होता है। कितना होता है 961। और देखिए कह रहा है कि 920 में क्या जोड़ा जाए, तो 920 में क्या जोड़ा जाए तो वह पूर्ण वर्ग बन जाए, ठीक है। तो देखिए 961 में से कितना घटाएंगे 920, 920 घटाएंगे तो कितना हो जाएंगे 961 में से 920 घटाइएगा तो ये 41 हो जाएंगे, यानी 920 में अगर हम लोग 41 जोड़ेंगे तो यह पूर्ण वर्ग बन जाएगा। तो 920 में 41 जोड़िएगा तो 961, और 961 है जो कि 31 का स्क्वायर है, यानी ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही जवाब है। 41 जोड़ेंगे तो यह पूर्ण वर्ग बन जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा किसी कूट भाषा में रोड को यू आर डी जी लिखा जाए और उसी कूट भाषा में मार्ग को क्या लिखा जाएगा। तो देखिए रोड है, ये देखिए रोड को क्या लिखा गया है यू आर डी जी. अब देखिए आर है, आर में हम लोग क्या ऐड करें कि यू आ जाए, तो आर में प्लस तीन ऐड करिएगा तो आर में प्लस तीन करी ऐड करिएगा तो क्या आएंगे यू. देखिए ओ में भी प्लस तीन ऐड करिएगा तो क्या आ जाएंगे ए आर आ जाएंगे। अब देखिए ए में भी प्लस तीन ऐड करिएगा तो क्या आएंगे डी, ए में प्लस तीन ऐड करिए तो क्या आ जाएंगे बी सी और डी।
तीन ऐड करिएगा तो क्या बी सी और डी आएंगे। उसके बाद डी में प्लस तीन ऐड करिएगा तो क्या आ जाएंगे, डी ई एफ जी आ जाएंगे, ठीक है। यानी सब में प्लस तीन तीन ऐड करते जाना है। तो मार्क में भी हम लोग वही काम करेंगे, मार्क में भी वही काम करेंगे। अब देखिए ए में प्लस तीन ऐड करिए तो ए में प्लस तीन ऐड करिएगा तो क्या आ जाएंगे, पी आ जाएंगे, ठीक है। और ए में फिर प्लस तीन ऐड करिए तो अभी देखें ए में प्लस तीन ऐड करिएगा तो क्या आ जाएंगे, डी आ जाएंगे। फिर आर में प्लस तीन ऐड करिए तो आर में प्लस तीन ऐड करिएगा तो क्या आ जाएंगे, आर के बाद तीन ऐड करिएगा तो यू आ जाएंगे। के में प्लस तीन ऐड करिएगा तो क्या आ जाएंगे, ये एन आ जाएंगे। यानी हमारा option P D U N होंगे, पी डी यू एन, यानी ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है, पी डी यू एन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा चुनाव आयुक्त का कार्यकाल किस कितने वर्षों का होता है? तो चुनाव आयुक्त का कार्यकाल ये छः वर्षों का होता है। ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही जवाब है। अभी देख लीजिए मुख्य चुनाव आयुक्त वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो ये सुनील अरोड़ा हैं। आप लोग ध्यान रखिएगा, सुनील अरोड़ा हैं जो कि वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। कह रहा किसी कूट भाषा में प्लस को गुना, तो सबसे पहले जो जो कह रहा वो लिख लेंगे। प्लस को क्या कहा गया है, गुना कहा गया है। गुना को क्या कहा गया है, प्लस कहा गया है। भागा को क्या कहा गया है, माइनस कहा गया है। और माइनस को क्या कहा गया है, भागा। तो ये हम लोग लिख लेंगे, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा ऑप्शन इसमें से सही है। तो फ्रेंड्स देखिए ऑप्शन नंबर तीन है जो कि बिल्कुल सही है, ये हम लोग बना चुके हैं, ठीक है। तो आपको बता देते हैं, देखिएगा ये बता देते हैं ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल कैसे सही है जो। तो देखिए छः, अब देखिए गुना को क्या कहा गया है, गुना को प्लस कहा गया है, तो कितना हो जाएंगे छः प्लस बीस। उसके बाद क्या है प्लस, यहाँ पे बीस प्लस सात है तो प्लस को क्या कहा गया है गुना, तो बीस गुना सात कर देंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे माइनस है, माइनस को क्या कहा गया है तो यहाँ भागा, तो बीस गुना सात भागा एक। और उसके बाद भागा को क्या कहा गया है तो भागा को यहाँ माइनस कहा गया है, तो माइनस कितना हो जाएंगे चार, और बराबर कितना दिया हुआ है एक सौ बयालीस। अब देखिए छः प्लस बीस, अब एक में सात से भाग दीजिएगा तो कितना हो जाएंगे सात ही होंगे, तो बीस गुना कितना हो जाएंगे बीस गुना सात, और इधर कितना हो जाएंगे माइनस चार, बीस सात एक सौ चालीस, एक सौ चालीस और छः कितना हो जाएगा एक सौ छियालीस में से चार घटाइएगा तो ये एक सौ बयालीस के बराबर आ जाएंगे, यानी ऑप्शन नंबर तीन है जो कि बिल्कुल सत्य है कथन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह दो संख्याओं का मासा एवं लसा क्रमशः अट्ठाईस एवं बयालीस है, तो संख्याएं दो अनुपात तीन के अनुपात में हो तो संख्या क्या होगी। अब देखिए दो अनुपात तीन है तो संख्या में हम लोग क्या करेंगे एक शामिल कर देंगे, यानी टू एक्स रेशियो कितना हो जाएंगे थ्री एक्स। और कह रहा दो संख्याओं का मासा लसा दिया हुआ है तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं कि एल सी एम गुना एच सी एफ बराबर क्या होता है दो संख्याओं का गुणनफल, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा।
दो संख्याओं का गुणनफल बराबर क्या होता है, एच सी एफ गुना L C M. H C F कितना दिया हुआ है, एच सी एफ है अट्ठाईस है और एल सी एम कितना दिया हुआ है बयालीस है। तो अट्ठाईस गुना बयालीस और दो संख्या कितना है टू एक्स और थ्री एक्स है, तो टू एक्स गुना थ्री एक्स लिख दिए, ठीक है। अब देखिए दो से कितना बार कट जाएंगे ये, चौदह दूना अट्ठाईस। फिर देखिए तीन से कितना बार कट जाएंगे, चौदह तीन बयालीस, यानी एक्स स्क्वायर बराबर कितना आए, एक्स स्क्वायर बराबर आए हैं चौदह गुना चौदह, चौदह गुना चौदह, ठीक है। तो एक्स का मान कितना आएंगे चौदह, ठीक है। तो पूछा कि तो संख्याएं क्या होगी, तो संख्या कितना कितना माने थे, टू एक्स और थ्री एक्स माने थे। तो चौदह गुना कितना कर देंगे, दो गुना चौदह, और रेशियो कितना थ्री गुना चौदह, और चौदह में दो से गुना करें अट्ठाईस और चौदह में तीन से गुना करिएगा तो बयालीस, यानी अट्ठाईस रेशियो बयालीस आएंगे। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही जवाब है, अट्ठाईस रेशियो बयालीस। आप लोग एक फार्मूला जरूर याद रखिएगा कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुना एल सी एम होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। खरा फिल्म लिपस्टिक अंडर माई बुर्का के निर्देशक कौन है? तो फिल्म लिपस्टिक अंडर माई बुर्का के निर्देशक ये प्रकाश झा हैं। ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है, प्रकाश झा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा राम ने श्याम से कहा तुम मेरी बेटी के पिता के बेटा हो। राम श्याम है जो कि राम का कौन है? तो देखिए राम की बेटी का पिता, राम की बेटी का पिता स्वयं क्या, स्वयं है जो कि राम ही है। अब देखिए राम का बेटा क्या हो जाएंगे, राम का राम का बेटा कौन है, तो राम का बेटा है जो कि ये श्याम ही हो जाएंगे। तो ये बेटा का संबंध है, यानी ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो स्वराज पार्टी की स्थापना मोतीलाल नेहरू ने किए थे। ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है। स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी या आपको बता देते हैं। तो स्वराज पार्टी की स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ तेईस ईस्वी को मोतीलाल नेहरू ने किए थे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा सोलह आदमी एक काम को चौंसठ दिन में करते हैं, चौबीस आदमी उसी दूसरे काम को कितने दिन में करेंगे? अब देखिए इस तरह के जब भी क्वेश्चन हो तो हम लोग एक फॉर्मूला पढ़े थे, M D H, M D H बराबर एम डी एच, यानी man day hour, man day hour, और नीचे में क्या होता है वर्क, नीचे में क्या होता है वर्क। तो यह फार्मूला आप लोग जरूर याद रखिएगा। अब देखिए सोलह आदमी एक काम को चौंसठ दिन में करता है, तो सोलह गुना कितना हो जाएगा चौंसठ, कितना काम है एक काम, तो एक बट्टा में हो जाएंगे। अब देखिए तो चौबीस आदमी उसी दूसरे काम को कितने करेंगे, तो चौबीस आदमी और दिन का हम लोग मान लिए एक सौ, उसे दुगने काम है तो ये दो से क्या हो जाएंगे बट्टा में दो हो जाएंगे, ठीक है। अब देखिए देखिए अब इसको हम लोग काटते हैं, कितना आठ दूना सोलह, यहाँ बारह दूना चौबीस, ठीक है, चार दूना आठ, छः दूना बारह, उसके बाद तीन दूना छः और यहाँ दो दूना चार। चौंसठ में दो से गुना करिए, चौंसठ में कितना से दो से गुना करिएगा तो चार दूना आठ, एक सौ अट्ठाईस, और एक सौ अट्ठाईस में यहाँ दो से गुना हो जाएंगे तो कितना हो जाएंगे दो सौ छप्पन, और इधर कितना बच जाएंगे यहाँ थ्री इंटू एक्स, तो दो सौ छप्पन इंटू थ्री एक्स, ठीक है। तो एक्स बराबर कितना हो जाएंगे दो सौ छप्पन बटे तीन। तो इसे पूर्णांक में तोड़िएगा तो ये पचासी पूर्णांक एक बटा तीन दे ऑप्शन आएंगे, यानी ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही जवाब है, पचासी पूर्णांक एक बटे तीन दिनों में वह पूरा कार्य करेंगे। अगर तीन संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात पाँच हो तो उनका गुणनफल अड़तीस सौ चालीस हो तो सबसे बड़ी संख्या क्या है। अब देखिए रेशियो दिया हुआ तीन रेशियो चार रेशियो पाँच, तो रेशियो में हम लोग क्या शामिल करेंगे एक्स, तो कितना हो जाएगा थ्री एक्स फोर एक्स और ये फाइव एक्स हो जाएंगे, और उनका गुणनफल अड़तीस सौ चालीस दिया हुआ है। तो क्या कर देंगे थ्री एक्स गुना फोर एक्स गुना फाइव एक्स बराबर अड़तीस सौ चालीस, ठीक है। अब देखिए चार तिया बारह, बारह पचे साठ, साठ और एक्स कितना है थ्री एक्स है, एक्स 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 यानी तीन एक्स है, तो कितना हो जाएगा एक्स के पावर थ्री बराबर कितना हो जाएंगे अड़तीस सौ चालीस, ठीक है। अब देखिए एक शून्य से एक शून्य कैंसिल और छः में तीन सौ चौरासी से भाग दीजिएगा तो एक्स क्यूब बराबर कितना आ जाएंगे ये चौंसठ आ जाएंगे। अब देखिए ये कितना चार का क्यूब है, तो एक्स क्यूब बराबर चार का क्यूब, तो क्यू से क्यू कैंसिल, यानी एक्स का मान कितना आया चार। तो पूछ रहा है सबसे बड़ी संख्या, तो सबसे बड़ी संख्या कितना है फाइव एक्स है, तो पाँच गुना कितना कर देंगे पाँच गुना चार करेंगे तो ये बीस आ जाएंगे, यानी ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही जवाब है, बीस इसका आंसर आएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तीनों शीर्ष लंबों का योग उसके परिमाप से क्या होते हैं, तो उसके परिमाप से ये कम होते हैं। ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही जवाब है, परिमाप से कम होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह दो बटे तीन, पाँच बटे छः, सात बटे बारह और एक बटे नौ का लासा क्या होगा। तो देखिए लासा पूछेगा यानी एलसीएम पूछ रहा है, तो सबसे पहले जो क्वेश्चन कहेगा उसका, जैसे देखिए ऊपर में है तो ऊपर वाला का एलसीएम, एलसीएम पूछेगा तो ऊपर वाला का क्या करेंगे, ऊपर वाला का ऊपर वाला का एलसीएम और नीचे में क्या हो जाएगा नीचे वाला का एचसीएफ, नीचे वाला का क्या हो जाएगा एचसीएफ, ठीक है। अगर क्वेश्चन रहता कि इसका मासा निकालिए तो ऊपर वाला का हम लोग मासा निकालते हैं और नीचे वाला का हम लोग लासा निकालते हैं, लेकिन क्वेश्चन है लासा तो ऊपर वाला का हम लोग लासा और नीचे वाला का हम लोग मासा निकालेंगे, ठीक है। तो देखिए ऊपर वाला का हम लोग क्या निकालेंगे लासा, तो दो पाँच सात का एलसीएम कितना हो जाएगा, ये काटेगा कुछ से नहीं, तो पाँच दूना दस, दस सत्तर सत्तर, यानी ऊपर वाला का एलसीएम कितना हो जाएगा सत्तर। अब नीचे वाला का हम लोग मासा निकालेंगे तीन छः बारह नौ का, तो तीन छः बारह नौ का एचसीएफ कितना हो जाएंगे ये तीन ही होंगे, यानी कितना सत्तर बटा तीन, यानी ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है सत्तर बटा तीन। ये आप लोग फॉर्मूला जरूर याद रखिएगा और ध्यान दीजिएगा कि लासा अगर पूछे तो ऊपर वाला का लासा और नीचे वाला का मासा, अगर मासा पूछे तो ऊपर वाला का मासा और नीचे वाला का लसा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
करा तीन कारों की चाल दो रेशियो तीन रेशियो चार के अनुपात में है, तो समान दूरी तय करने में उनके द्वारा लिए गए समय का अनुपात क्या है। अब देखिए दो रेशियो तीन रेशियो चार ये चाल है, तो समय बराबर क्या हो जाएंगे, इसका वन भाग हो जाएगा, यानी वन बटा दो रेशियो वन बटा तीन रेशियो वन बटे चार। दो तीन चार का एलसीएम कितना हो जाएंगे बारह, दो छक बारह, तीन चौक बारह, चार तीन बारह, यानी छः रेशियो चार रेशियो तीन इनका समय है, यानी ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही जवाब है। ये छः रेशियो चार रेशियो तीन इनका समय लगेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अरे दिव्या अपने घर से निकलकर 40 मीटर जाती है। देखिए ये डायरेक्शन का क्वेश्चन हो गया, तो आप लोग को ये क्वेश्चन बार बार सभी प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस सेट हो कुछ भी हो उसमें सभी में क्वेश्चन ये बताया गया है। तो सबसे पहले आप लोग जान लीजिए ऊपर में क्या होते हैं उत्तर, नीचे में क्या होते हैं दक्षिण, इधर क्या होते हैं, इधर होते हैं पश्चिम, और इधर क्या होते हैं तो इधर होते हैं पूर्व। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कह रहा दिव्या अपने घर से निकलकर 40 मीटर जाती है, तो घर से निकल कर गई 40 मीटर गई। ठीक है, उसके बाद वह दाएं मुड़कर 20 मीटर चलती है, तो इधर दाएं मुड़ी और वो 20 मीटर चली। ठीक है, 20 मीटर चली और यहाँ 40 मीटर चली थी। उसके बाद कह रहा कि फिर दाएं मुड़कर वह 40 मीटर जाती है, यानी फिर यहाँ दाएं मुड़कर फिर 40 मीटर गई और फिर बाएं मुड़ जाती है, तो बाएं मुड़कर इधर कितना जाती है 20 मीटर जाती है। तो पूछ रहा है कि वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर, तो यहाँ से वह चली थी, दिव्या यहाँ से चली थी, मान लीजिए यहाँ आई है और यहाँ तक गई, यहाँ तक गई, यहाँ एफ है। ठीक है, तो देखिए यहाँ 20 है तो यहाँ भी कितना हो जाएंगे 20 ही हो जाएंगे। तो I F यानी टोटल इनिशियल वैल्यू कितना हो जाएंगे, यहाँ 20 मीटर, यहाँ 20 मीटर, 20 मीटर यहाँ और 20 मीटर यहाँ, तो टोटल दूरी कितना हो जाएगा 20 20 40 मीटर, यानी दिव्या है जो कि 40 मीटर वो अपने घर से दूरी पर है, यानी ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही जवाब है। जैसे जैसे क्वेश्चन कहेगा उसके अनुसार हम लोग को ये दिशा निर्देश दर्शाते जाना है और आसानी से क्वेश्चन बन जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा ईंटों के दीवारों से वही संबंध है जो पेड़ों का संबंध है। तो देखिए ईंट ईंट है जो कि ईंट से क्या हम लोग दीवार बनाते हैं, तो पेड़ से हम लोग क्या बनाएंगे, पेड़ से हम लोग बन ही बनाएंगे, यानी ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा संगत चुने, परिश्रमी है, गौरवपूर्ण, समर्पित है और असहमत है। तो देखिए ये सब है जो कि मेहनत करता है, परिश्रमी, गौरवपूर्ण और समर्पित। असहमत है जो कि इनसे कोई लेना देना नहीं, यानी ऑप्शन नंबर तीन है जो कि बिल्कुल इन सबसे भिन्न है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है इसमें से असंगत चुने। अब देखिए यहाँ पे चार तीन दो है, चार आठ चार है, छः सात एक है और छः नौ तीन है। अब देखिए इसमें ध्यान दीजिएगा, यहाँ चार चार आठ दोनों लास्ट वाला को जोड़िएगा, ये चार आठ चार है तो ये दोनों को जोड़िएगा तो ये बीच वाला आ जाते हैं। ठीक उसी प्रकार से ऑप्शन नंबर चार में छः सात एक है, यानी ये दोनों को लास्ट वाला को जोड़िएगा छः एक सात, ये बीच वाला आ जाते हैं। और उसी प्रकार से ऑप्शन नंबर तीन देखिए छः नौ तीन है तो ये दोनों को लास्ट वाला जोड़िएगा तो ये बीच वाला आ जाते हैं। लेकिन ऑप्शन नंबर वन है जो कि ये दोनों को लास्ट वाला जोड़िएगा तो चार दो छः, चार और दो कितना हो जाएंगे छः, लेकिन यहाँ पे तीन लिखा हुआ है तो ये असंगत है, यानी ऑप्शन नंबर वन है जो कि बिल्कुल इन सबसे असंगत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा पचास छात्रों की कक्षा में राम का ऊपर से इक्कीसवां स्थान है तो नीचे से उसका स्थान कितना होगा। अब देखिए टोटल पचास छात्र हैं, ऊपर से कितना स्थान है इक्कीसवां, तो नीचे से, तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन आप लोग को बता चुके हैं, दो या तीन क्वेश्चन जरूर बताए हैं। तो पचास छात्रों की कक्षा में राम का ऊपर से कितना है इक्कीसवां स्थान है, तो सबसे पहले जितना कहेगा उतना घटा देंगे, तो पचास माइनस कितना कर दिए इक्कीस, तो घटाएंगे तो कितना हो जाएंगे, ये हो जाएंगे आप लोग को उनतीस। और अपने मन से एक जोड़ देना है, अपने मन से एक जोड़ देना है। जब भी इस तरह के क्वेश्चन हो कि ऊपर से नीचे इक्कीसवां स्थान है तो नीचे से कितना होगा तो ऊपर से कितना होगा, तो सबसे पहले जितना छात्र रहेगा और नीचे से या ऊपर से दिया हुआ रहेगा उसको घटाएंगे और अपने मन से एक ऐड कर देना है। तो उनतीस और एक कितना हो जाएंगे तीस, यानी नीचे से उसका राम का स्थान कितना है तीसवां, यानी ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है तीसवां। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन रहेंगे तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देखते हैं। कह प्रश्नवाचक चिन्ह के संख्या पर क्या होंगे। अब देखिए यहाँ छः दो नौ है, छः दो नौ, तो देखिए यहाँ एक सौ आठ है, तो देखिए यहाँ जोड़ कर तो आएंगे नहीं एक सौ आठ, ये मुश्किल लग रहा है। अगर हम लोग गुणा करते हैं छः दूना बारह, बारह नौ अठहत्तर से, यानी एक सौ आठ ये आ जा रहा है, यानी सभी में गुणा किया गया है, गुणा किया गया है तीनों नंबर में। अब देखिए आठ चौक बत्तीस, बत्तीस दिया छियानवे, ये आ रहे हैं। अब देखिए यहाँ एक है, यहाँ एक से और यहाँ पाँच है, तो पाँच में एक से गुना करिए पाँच, यहाँ लाना हम लोग को पैंतीस, तो पाँच में कितना गुना करें कि पैंतीस आ जाए, तो पाँच में अगर हम लोग सात गुना करेंगे तो ये पैंतीस आ जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही जवाब है सात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा खानवा का युद्ध किनके बीच हुआ था, तो खानवा का युद्ध है जो कि बाबर एवं राणा सांगा के बीच हुआ था। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही जवाब है बाबर एवं राणा सांगा। अब देखिए खानवा का युद्ध यह है जो कि पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था। कितना? पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में खानवा का युद्ध हुआ था, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कारण निम्न में किस वेद में गद्य एवं पद्य दोनों का प्रयोग होता है, तो यजुर्वेद में गद्य एवं पद्य दोनों का प्रयोग होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोणार्क का सूर्य मंदिर किसने बनवाया था, तो कोणार्क का सूर्य मंदिर ये नरसिंह देव प्रथम ने बनवाया था। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही जवाब है नरसिंह देव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मनु भाकर का संबंध किस खेल से है, तो मनु भाकर का संबंध है जो कि ये निशानेबाजी है। ठीक है, कह भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक 2017 में भारत को कौन सा स्थान दिया गया था, तो भ्रष्टाचार में भारत को इक्कीस इक्यासीवां स्थान दिया गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा अमेजन के संस्थापक कौन है, तो अमेजन के संस्थापक हैं ये जेफ बेजोस हैं। ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही जवाब सही जवाब है जेफ बेजोस। मार्क जुकरबर्ग हैं जो कि ये फेसबुक के संस्थापक हैं। ठीक है, तो चलिए ये थे जो कि हम लोग प्रीवियस ईयर 2018 का हम लोग कवर किए हैं। अगर वीडियो पसंद आएगा तो इसे ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और इसे अपने फ्रेंड के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। धन्यवाद।